दोस्तों, आज मारुति के दो ऐसे प्रोडक्ट आपके सामने खड़े हैं जिनका मार्केट में अच्छा खासा दबदबा है। maruti suzuki fronx, इस गाड़ी को हवा मिली थी ऑटो एक्सपो 2023 में और जब से आई है इस गाड़ी ने बहुत अच्छे नंबर्स में लोगों को अपनी ओर अट्रैक्ट किया है। यंग बायर्स इस गाड़ी को लेना आजकल प्रेफर कर रहे हैं। वहीं अगर मैं बात करूं एक premium hatchback baleno की, इस गाड़ी को बहुत क्रिटिसाइज भी किया गया सेफ्टी को लेकर, लेकिन आप जानते हैं कि baleno फिर भी बहुत अच्छे नंबर्स में हर मंथ रोल आउट होती है, लोग इसे बहुत पसंद करते हैं। आज ये दोनों गाड़ियां मैंने इसलिए सामने खड़ी हैं क्योंकि ये आपको सेम इंजन ऑप्शन के साथ मिलती हैं। प्राइस में कोई बहुत बड़े-बड़े डिफरेंस नहीं है, थोड़े बहुत डिफरेंस है, डायमेंशंस में ज्यादा डिफरेंस नहीं है, पावर फिगर्स एक जैसे हैं, कैबिन भी लगभग एक जैसा और सेफ्टी फीचर भी लगभग एक जैसे ही हैं। तो आपको आजकल की रिक्वायरमेंट्स के हिसाब से आपको किस गाड़ी को चूज करना चाहिए, क्या premium hatchback के लिए जाना यानी baleno के लिए जाना सही होगा, या फिर मारुति फिलहाल fronx को एसयूवी कहता है लेकिन हम इसे क्रॉसओवर मानकर ही अगर चलें तो ये क्रॉसओवर के लिए जाना क्या आपके लिए सही होगा। हम दोनों चीजों की आज डिटेल से बात करेंगे, दोनों गाड़ियों का अच्छे से कंपैरिजन करेंगे। सबसे पहले कीमत की बात करता हूं। fronx का बेस वेरिएंट सात लाख छियालीस हजार रुपए कॉस्ट करता है एक शोरूम में। वहीं अगर आप baleno की बात करेंगे तो ये छह लाख और इकसठ हजार रुपए, यानी मोटा मोटा लगभग पिचासी से छियासी हजार रुपए का एक शोरूम में डिफरेंस आ जाता है। अब अगर मैं लुक की बात करूं, प्रेजेंस की बात करूं, तो baleno डेफिनेटली एक hatchback वाला लुक देती है। वहीं अगर आप fronx को देखेंगे तो एक बोल्डर अपीयरेंस, जैसा आजकल लोगों को कॉम्पैक्ट एसयूवी से चाहिए होता है, कुछ वैसी चीज आपको यहाँ पर मिलती है। और इसीलिए इस गाड़ी को शुरू से कहा जाता है कि ये ग्रैंड विटारा और baleno दोनों को मिलाकर मारुति ने एक fronx बना दी है। डेफिनेटली देखने में भी लगता है। सामने अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर फ्रंट वाली जो ग्रिल है, नेक्सा की वेवी स्टाइल ग्रिल, ऊपर एक बड़ा क्रोम का बार, सुजुकी का लोगो, बम्पर के ऊपर बहुत ही एजी एजी से design, projector base halogen headlamp आपको मिल जाता है। वहीं नॉर्मल टर्न इंडिकेटर और नॉर्मल पार्किंग लैंप जो है वो आपको ऊपर दिखाई देगा। वहीं अगर आप baleno की बात करेंगे, यहाँ पर भी नेक्सा की वही वेवी स्टाइल ग्रिल है, सिग्नेचर ग्रिल, लेकिन इसके ऊपर कोई क्रोम नहीं है, ग्रिल थोड़ी पतली है तो एक बहुत ही मेच्योर सा लुक देती है, लेकिन जो एक कॉम्पैक्ट एसयूवी वाला लुक होता है वो इस गाड़ी में आपको नहीं मिलेगा, वो आपको मिलेगा fronx के साथ। नीचे फॉगलैम्प के लिए जगह दी गई है, लेकिन फॉगलैम्प आपको मारुति बेस वेरिएंट में नहीं देता। प्रोजेक्टर बेस हाइलोजन हेडलैम्प आपको जरूर मिलते हैं और नॉर्मल टर्न इंडिकेटर जरूर मिलता है। अब जरा एक बार पहले आप baleno की साइड प्रोफाइल देखिए। यहां से जब आप baleno की साइड प्रोफाइल देखते हैं तो आपको डेफिनेटली गाड़ी देखने में सुंदर लगती है और इसकी जो लेंथ है वो सिर्फ और सिर्फ fronx से पांच एम एम कम है। ये उनतालीस सौ नब्बे एम एम की है, fronx पांच एम एम बढ़ जाती है, उनतालीस सौ पिचानवे एम एम की है। व्हील बेस दोनों गाड़ियों का बराबर है, पच्चीस सौ बीस एम एम का। सबसे पहले फेंडर के ऊपर आपको नॉर्मल टर्न इंडिकेटर मिलता है, नॉर्मल सिल्वर कलर के इस तरीके से पेंटेड आपको स्टील व्हील मिलते हैं। प्रॉपर टायर सेक्शन एक सौ पिचासी पैंसठ आर पंद्रह रहेगा।
ORVMs की अगर बात करूंगा तो ये नॉर्मल ब्लैक है और आपको इनको मैनुअली एडजस्ट और फोल्ड करना होगा, किसी तरीके की टॉगल या फिर किसी तरीके का इलेक्ट्रिकल एडजस्टमेंट आपको नहीं मिलेगा। ए बी सी तीनों पिलर आपको बॉडी कलर मिलने वाले हैं, सिर्फ सी पिलर के ऊपर ये छोटा सा एक क्वार्टर पैनल के ऊपर ग्लास एरिया जरूर मिलता है। विंडो के नीचे की जो बेल्ट लाइन आप देख रहे हैं पूरी तरीके से ब्लैक्ड आउट है। ग्रैब हैंडल्स यानी डोर हैंडल्स सॉरी जो है वो आपके पूरी तरीके से ब्लैक है। और पीछे ये जो आप फ्यूल फिलिंग लिड देख रहे हैं, आपको baleno में और fronx में दोनों में ही सीएनजी का ऑप्शन मिलता है, लेकिन ये पेट्रोल है और टैंक की कैपेसिटी है 37 लीटर्स की। चलिए अब जरा एक बार पहले गाड़ी की रेयर प्रोफाइल आप देख लीजिए कि कैसी दिखती हैं आपको दोनों गाड़ियां। एक तरफ baleno खड़ी है, दूसरी तरफ fronx खड़ी है। वैसे to be very honest Fronx का जो लुक है वो ज्यादा बोल्डर, ज्यादा अट्रैक्टिव और ज्यादा मॉडर्न फील आपको देता है। अभी इसकी बात करेंगे कि फर्क क्या क्या है, लेकिन पहले आप एक बार fronx की भी साइड प्रोफाइल देख लीजिए। यहां से देखिए आप, सबसे बड़ा डिफरेंस कैसे आता है, क्लाइडिंग्स की वजह से। ये जो व्हील आर्चेस के ऊपर क्लाइडिंग्स हैं, रनिंग बोर्ड के ऊपर हैं, डोर के ऊपर हैं, बहुत अच्छी लगती हैं और प्रॉपर एक माचो अपीयरेंस जो है वो गाड़ी देने में कैपेबल है। शोल्डर लाइन के ऊपर ये जो आप देख रहे हैं ना क्रीजेस, शार्प एजेस जो हैं, इसकी वजह से भी बहुत अच्छा लुक जो है वो डेफिनेटली आपको मिलता है। और दोनों गाड़ियों की हाइट में भी डिफरेंस है। हाइट में डिफरेंस आना कॉमन बात है क्योंकि 20 mm का तो फर्क दोनों गाड़ियों की ग्राउंड क्लियरेंस में है। baleno आपको वही ग्राउंड क्लियरेंस देती है जो एक hatchback ऑफर करती है 170। यहाँ fronx के साथ आपको 190 mm की ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है जो कि प्रैक्टिकल है। दूसरा रूफ रेल्स, यहाँ रूफ रेल्स हैं, baleno में कोई रूफ रेल्स आपको नहीं मिलती, तो थोड़ा बहुत फर्क तो देखिए इससे भी आ जाएगा। वो 1500 mm हाइट है, ये 1550 mm, तो 50 mm का ओवरऑल डिफरेंस जो है वो आपको मिलता है। फिलहाल यहाँ पर भी अगर आप विंडो की बेल्ट लाइन देखेंगे तो ब्लैक है, डोर हैंडल्स ब्लैक हैं, ORVMs black हैं और यहाँ पर भी आपको ORVMs को मैनुअली ही एडजस्ट करना है, कोई आपको इलेक्ट्रिकल एडजस्टमेंट यहाँ भी नहीं मिलता। चलिए अब अगर आप यहाँ से दोनों गाड़ियों की रेयर प्रोफाइल देखेंगे तो सबसे पहली चीज, ये जो आप ब्लैक कलर की पियानो फिनिश के साथ गार्निश देख रहे हैं ना, जो कि थोड़ा सा क्वार्टर पैनल के ग्लास एरिया के साथ मर्ज हो रही है, इसकी वजह से fronx का जो एलिमेंट है, पीछे का जो लुक है, वो और ज्यादा प्रीमियम फील होता है। शार्क फिन एंटीना आपको यहाँ पर fronx में मिलता है, वहीं अगर आप baleno में देखेंगे तो नॉर्मल एंटीना आपको मिलेगा। दूसरी चीज स्पॉइलर, दोनों ही गाड़ियों में स्पॉइलर के ऊपर आपको हाई माउंटेड स्टॉप लैंप मिल जाता है। fronx का स्पॉइलर ज्यादा सुंदर दिखाई दे रहा है और जिस हिसाब से ये कनेक्टिंग टेल लाइट जो आप देख रहे हैं पीछे, ये बहुत सुंदर लगती हैं। एलईडी बेस दी गई है, हालांकि इसका बीच वाला पोर्शन भी जलता नहीं है, रिफ्लेक्टर के तौर पर है, लेकिन दिखता सुंदर है। ये चीज आप baleno में मिस करेंगे। baleno में आपको एलईडी में स्टॉप लैंप तो मिलेंगे, लेकिन टर्न इंडिकेटर और रिवर्स में जो फॉग लैंप होते हैं वो आपको नॉर्मल हाइलोजन में दिए गए हैं। उसके बाद बम्पर पर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर कोई स्किड प्लेट वगैरह नहीं है। ये एक एसयूवी वाली प्रोफाइल देने के लिए आपको प्रॉपर स्किड प्लेट्स वगैरह पीछे सिल्वर टचअप के साथ मिलती हैं। पूरे चार पॉइंट्स आपके पास यहाँ पर रिवर्स पार्किंग सेंसर्स के हैं। यहाँ पर आपको वर्टिकल शेप में रिफ्लेक्टर्स मिलते हैं, यहाँ नॉर्मल आपको हॉरिजॉन्टल शेप। हालांकि चार पार्किंग सेंसर्स आपको baleno में भी देखने के लिए पीछे मिल जाएंगे। डिफॉगर्स दोनों गाड़ियों में है, वाइपर वॉशर दोनों में से किसी भी गाड़ी में आपको फिलहाल नहीं मिलता।
चलिए अब जरा पहले एक बार बूट खोल लेते हैं। तो यहाँ से अगर मैंने fronx का बूट ओपन करा है तो सबसे पहले टेलगेट अगर आप देखेंगे तो पूरी तरीके से इसकी ट्रिम हार्ड प्लास्टिक से कवर्ड है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक बटन जो है वो आपको यहाँ पर डेफिनेटली मिलता है। ग्रैब हैंडल है इसको इजीली क्लोज करने के लिए, पार्सल ट्रे नहीं आती। वॉल्यूम की अभी बात करते हैं, उससे पहले जरा हम ये baleno का भी बूट स्पेस जो है वो खोल देते हैं। यहाँ पर भी सेम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक बटन है, पूरी तरीके से हार्ड ट्रिम के साथ। यहाँ पर भी आपको बूट जो है पीछे टेल गेट वो कवर्ड मिलेगा, पार्सल ट्रे यहाँ भी नहीं आती। फर्क देखिए क्या है, यहाँ पर अगर आप baleno की बात करेंगे तो इसका बूट स्पेस का वॉल्यूम है 318 लीटर, वहीं fronx में 308 लीटर। जी हाँ, 10 लीटर का ऑलमोस्ट डिफरेंस है, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। मैं आपको टू बी वेरी ऑनेस्ट बताऊं, कुछ फर्क नहीं पड़ता 10-15 लीटर से, लेकिन हाँ जो वॉल्यूम है वो मेरा बताना था, मतलब मैंने आपको बताया है। पार्सल ट्रे दोनों में नहीं आती है। और यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर इस तरीके से आपको हुक्स जो है वो जरूर मिलती है, इधर भी आपको एक ही साइड में मिलेगी। वहीं अगर आप fronx में स्विच हो जाएंगे तो यहाँ पर भी आपको एक सिंगल साइड में इस तरीके से हुक जो है वो जरूर मिल जाती है। बूट लैंप दोनों गाड़ियों में नहीं है। अब यहाँ पर देखो, यहाँ पर आपको normal steel wheel as a spare wheel दिया गया है, सेम साइज का है, कोई डिफरेंस नहीं है, यानी अंडर साइज नहीं किया गया। अंडर साइज करेंगे भी क्या, बेस वेरिएंट में जब आर सिक्सटीन दे रहे हैं तो इसमें भी आपको आर सिक्सटीन देना ही पड़ेगा। हाँ, यहाँ पर 15 था, यहाँ 16 है, यानी एक साइज जो बड़ा है वो आपको वहां पर फिलहाल नॉर्मल स्टील व्हील के तौर पर मिल जाता है। अब अगर आप baleno का स्पेयर व्हील देखते हैं तो ये देखिए नॉर्मल स्टील व्हील, वही सिल्वर पेंटेड एक सौ पचासी पैंसठ आर पंद्रह, यानी यहाँ पर भी आपको सेम साइज का स्टील व्हील जो है वो आपको स्पेयर व्हील के तौर पर मिल रहा है। चलिए दोनों गाड़ियों को यार बूट जो है वो क्लोज कर देते हैं। अब बाहर में क्या डिफरेंस है आपको क्लियर हो गया होगा। सबसे पहली चीज, यहाँ पर ब्लैक कलर के नॉर्मल स्टील व्हील है, इधर सिल्वर, साइज का फर्क है, आर फिफ्टीन है, आर सिक्सटीन है, और सेक्शन का भी है वो एक सौ पचासी पचपन है, एक सौ पचासी साठ है, ये एक सौ पचानवे साठ है। तो ये थोड़े बहुत डिफरेंस आपको डेफिनेटली मिल जाएंगे। अब चलते हैं जरा कैबिन में। कैबिन पहले मैं fronx के चलूंगा, लेकिन मैं आपको चाबियां दोनों गाड़ियों की दिखाऊंगा। ये चाबियां हैं जो कि मारुति की हर गाड़ी के साथ आपको मिलती हैं। वही टिपिकल दो ऑप्शन है आपके पास, लॉक या अनलॉक, ये बस दो चीजें हैं जो आप इनके साथ कर सकते हैं। अदरवाइज चाबियों में भी कोई डिफरेंस आपको देखने के लिए मिलने वाला है नहीं। कैबिन में जब आप आते हैं fronx के, तो यहां से देखिए सबसे पहली चीज कलर कॉम्बिनेशंस। ये थोड़ा थोड़ा यहाँ पर जो आपको बरगंडी कलर, बीच बीच में कहीं कलर पर ब्रॉन्ज, फिर सिल्वर, फिर कहीं कहीं पर कार्बन फिनिश, इन चीजों की वजह से fronx जो है वो थोड़ा सा ज्यादा आपको अट्रैक्टिव सा लुक डेफिनेटली देती है। डोर से अगर मैं शुरू करूं तो ये जो पोर्शन आप देख रहे हैं ये आपको सब सॉफ्ट टच में दिया गया है, यानी कि फैब्रिक है, काफी बढ़िया अच्छा चीज है जो आपको यहाँ पर मिल रही है। और यहाँ पर चारों पावर विंडो के कंट्रोल्स जो हैं वो आपको यहाँ पर मिल जा रहे हैं। और सबसे बड़ी चीज ये है कि ड्राइवर साइड वाली जो है वो आपको ऑटो दी गई है, जो कि अगेन एक आपके लिए प्लस पॉइंट हो गया। तो यहाँ से अगर आप देखेंगे तो ये वन टच में अप जो है वो आप डेफिनेटली जा सकते हैं, एंटी पिंच आपको मिलना ही मिलना है, और वन टच में डाउन भी आपको मिलेगी। स्पीकर की प्लेसमेंट यहाँ पर नहीं दी गई क्योंकि मारुति आपको कोई यहाँ पर म्यूजिक सिस्टम ऑफर करता ही नहीं है बेस वेरिएंट में।
सिर्फ आपको यहाँ पर इस तरीके से सेक्शन दिया हुआ है ताकि आप एसेसरीज या आफ्टर मार्केट जो आपकी प्रायोरिटी हो आप उसमें इसको यूज लगवा सकें, यूज कर सकें, लेकिन आपको खुद म्यूजिक सिस्टम मारुति जो है वो कोई भी ऑफर नहीं करता। उसके बाद यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो सेफ्टी लॉक, गाड़ी को मैनुअली लॉक या अनलॉक करने के लिए बॉटल होल्डर, थोड़ा एक्स्ट्रा स्पेस। नीचे अगर आप देखेंगे तो प्रॉपर डेड पेडल आपके पास है, ए बी तीस तीनों पेडल के पास अच्छा खासा स्पेस जो है वो आपको मिल जाता है। गाड़ी का हुड यहाँ से आप इजीली खोल सकते हैं, फ्यूल फिलिंग लिड, ये थोड़ा सा कभी स्पेस। गाड़ी का इलेक्ट्रॉनिक स्टेबिलिटी कंट्रोल ऑन या ऑफ, इनेबल डिसेबल अगर आपने करना है वो, आइडल स्टॉप एंड गो, और ये पांच लेवल तक की हेडलाइट लेवलिंग जो है वो आपको मिल जाती है। अब अगर मैं स्टीयरिंग व्हील की बात करूं तो सबसे पहली चीज, स्टीयरिंग व्हील जो है वो पूरी तरीके से नॉर्मल है, इसके ऊपर कोई भी आपको स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स नहीं मिलते, ना कोई लेदर रैप मिलता है। केवल तीन स्पोक का एक स्टीयरिंग व्हील जो कि फ्लैट बॉटम है वो आपको यहाँ पर मिल जाएगा। S R S air bag, S R S air bag एक आपको को ड्राइवर साइड, यानी टोटल आपको बेस वेरिएंट में दो एयर बैग मिलते हैं। स्टीयरिंग में एडजस्टमेंट की बात करते हैं तो टिल्ट ही आपको मिलना है, टेलीस्कोपिक तो आपको खैर बेस वेरिएंट में यहाँ पर मिलेगा नहीं। और अगर आप इधर देखते हैं तो यहाँ आपको वाइपर के स्टॉक, इधर हेडलैम्प और टर्न इंडिकेटर के स्टॉक्स जो है वो आपको मिलते हैं। ये है सामने आपके सामने इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आपको fronx और baleno दोनों का एक जैसा ही लगने वाला है। क्या क्या चीजें हैं, वही मारुति स्टाइल टॉगल आपको यहाँ पर मिलती है जहां से आप चीजों को अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं, ट्रिप ए ट्रिप बी वो सब चीजें। इधर आपको टैकोमीटर, इधर स्पीडोमीटर, बीच में कूलेंट टेम्परेचर, फ्यूल गेज, ये सब चीजें आपको मिल जाती हैं। गाड़ी क्या फ्यूल इकोनॉमी आपको दे रही है, कितना रेंज और चलेगी, वो सब चीजें, टेम्परेचर वगैरह जो है, टाइम वाइम, वो सब चीजें आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। एक बहुत ही बड़ा पॉजिटिव पॉइंट वो है ये ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल। जी हाँ, बेस वेरिएंट से ही आपको ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल मिलता है, fronx में भी मिलेगा और आपको baleno में भी मिलेगा। ट्वेल्व वोल्ट का पावर सॉकेट, बढ़िया स्टोरेज स्पेस, दो कप होल्डर, ये साइड साइड में आप देख रहे हैं जो थोड़ी सी आपको फेक कार्बन फिनिश जो है वो देने की कोशिश की गई है। फाइव स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन, बढ़िया आपको यहाँ पर थोड़ा सा कभी स्पेस मिल जाता है पार्किंग ब्रेक के नीचे, कोई आर्मरेस्ट वगैरह नहीं आएगा। यहाँ पर भी आपको नॉर्मल कभी स्पेस जो है वही देखने के लिए मिलेगा। और ये है ग्लव बॉक्स, डिसेंट साइज का है। गाड़ी के पेपर वेपर मैनुअल वगैरह वो सब चीज रखने के बाद भी आप इसे ठीक ठाक अमाउंट में यूज कर पाएंगे। रूफटॉप के ऊपर foldable grab handles, seat belt की हाइट जो है वो आपके लिए फिक्स रहेगी। वाइजर के ऊपर कोई वैनिटी मिरर वगैरह नहीं आता, नॉर्मल वाइजर है। और डे एंड नाइट आईआरवीएम आपको यहाँ पर जरूर मिल जाता है। ड्राइवर साइड में भी प्लेन वाइजर आपको मिलेगा, यहाँ पर कोई टिकट होल्डर वगैरह जो है वो आपको नहीं दिया गया। सीट्स जो है वो आपको सब फैब्रिक्स की मिलने वाली है। हेडरेस्ट जो है वो बिल्कुल आपके पास एडजस्टेबल है, आगे जो दोनों है ये भी आपको एडजस्टेबल मिलेंगे। और एक पॉजिटिव चेंज ये है कि मारुति आपको बेस वेरिएंट में पीछे जो है वो तीनों हेडरेस्ट एडजस्टेबल देता है और सारी तीनों की तीनों सीट बेल्ट जो है वो आपको थ्री पॉइंटेड मिलती हैं। और बेस वेरिएंट में ही आपको सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट ऑप्शन जो है वो भी यहाँ पर मिल जाता है। तो बहुत अच्छी चीज है जो कि मारुति आपको यहाँ पर ऑफर कर रहा है। लेकिन एसी वेंट्स नहीं आते, ट्वेल्व वोल्ट का पावर सॉकेट सिर्फ डिवाइस वगैरह को चार्ज करने के लिए आपको पीछे जरूर मिल जाएगा। और अगर मैं रेयर वाले डोर ट्रिम्स की बात करूंगा तो कुछ ऐसी ट्रिम आपको यहाँ पर मिलती है।
ऑलमोस्ट सिमिलर है। ये पोर्शन आपको यहाँ पर अगेन सॉफ्ट टच के साथ ही मिलेगा, चाइल्ड सेफ्टी लॉक वगैरह जो है वो भी आपको यहाँ पर ऑफर किया गया है। तो यहाँ से हुड जो है वो हम इसका एक बार जरूर खोल देते हैं और अब चलते हैं जरा हम एक बार baleno के अंदर कि baleno में आपको क्या कुछ मिलता है कैबिन में, अब जरा हम उसकी बात करते हैं। तो अब बात आती है baleno के इंटीरियर की, और baleno में आप जैसे ही स्विच होते हैं आपको क्लियरली पता चल जाएगा यार यहाँ पर कुछ ज्यादा डिफरेंस नहीं है। डैशबोर्ड का लेआउट ऑलमोस्ट सिमिलर है, बस कलर्स का फर्क है। जहां पर हमने fronx में यहाँ पर थोड़ी सी कार्बन फिनिश देखी है, ये चीज तो बिल्कुल आपको सेम वैसे ही मिल रही है। यहाँ थोड़ा सा वहां पर जो है वो ब्रॉन्ज कलर का यूज किया गया है, तो यहाँ पर आपको जो है वो ब्लू कलर देखने के लिए मिलेगा। सबसे पहले इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखिए, मैंने कहा था ना कि ऑलमोस्ट सिमिलर है, कोई डिफरेंस नहीं है, तो वाकई यहाँ पर कोई डिफरेंस है नहीं। वही टॉगल्स आपको यहाँ पर भी दिए गई हैं ताकि आप चीजों को उसी तरीके से एडजस्ट करके इन्फो यहाँ से ले सके। स्टीयरिंग व्हील बिल्कुल सेम है, S R S airbag, S R S airbag, यानी baleno के बेस वेरिएंट में भी आपको दो ही एयरबैग मिलने वाले हैं। स्टीयरिंग में एडजस्टमेंट की बात करूंगा तो वो भी सेम है, यानी आपको टिल्ट एडजस्टमेंट मिलेगा, टेलीस्कोपिक नहीं। थ्री स्पोक का स्टीयरिंग व्हील, कोई यहाँ पर मल्टी फंक्शन आपको कंट्रोल्स इसके ऊपर नहीं दिए गए, और इस तरीके से फ्लैट बॉटम जरूर मिलेगा जैसे fronx में था। इधर वाइपर के स्टॉक, इधर आपको हेडलैम्प और टर्न इंडिकेटर के स्टॉक्स, यहाँ पर भी वही आइडल स्टॉप एंड गो, और इधर जो है आपको फाइव लेवल तक की हेडलाइट लेवलिंग और इसका व्हीकल स्टेबिलिटी मैनेजमेंट जो अगर आपने ऑन या ऑफ करना है वो आप कर सकते हैं। कभी स्पेस सेम वैसा ही है, हुड वगैरह और फ्यूल फिलिंग लिड आप यहाँ से भी इजीली खोल सकते हैं, और नीचे यहाँ पर भी आपको प्रॉपर डेड पेडल और एबीसी तीनों पेडल्स के पास काफी स्पेस मिल जाता है। डोर की बात करेंगे तो सेम तरीके से देखिए, वन टच में विंडो जो है वो आपकी पूरी डाउन भी आएगी, वन टच में अप भी जाएगी, और एंटी पिंच आपको यहाँ पर भी मिलने वाला है। चारों पावर विंडोज आपको यहाँ पर मिलती हैं, सेफ्टी लॉक और गाड़ी को मैनुअली लॉक या अनलॉक करने के लिए। स्पीकर यहाँ पर भी नहीं आएगा क्योंकि baleno के बेस वेरिएंट में भी आपको मारुति म्यूजिक सिस्टम ऑफर नहीं करता। हजार्ड लैंप के लिए स्विच आपको यहाँ पर जरूर मिल जाएगा। पॉजिटिव चेंज अगेन, जैसे हमने बात करी थी कि fronx और baleno दोनों के बेस वेरिएंट में आपको बेस वेरिएंट से ही ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल मिल जाता है। ट्वेल्व वोल्ट का पावर सॉकेट, स्टोरेज स्पेस, दो कप होल्डर्स, यहाँ पर भी अगेन आपको वही fake carbon finish, five speed manual transmission, same तरीके से पार्किंग ब्रेक और थोड़ा सा कभी स्पेस, यहाँ भी आर्मरेस्ट नहीं है, वही आपको छोटा सा कभी स्पेस टाइप का जो है वो यहाँ पर जरूर मिल जाता है। यहाँ पर भी सीट बेल्ट की हाइट फिक्स्ड रहेगी, हेडरेस्ट आगे भी एडजस्टेबल है, पीछे भी। रूफटॉप के ऊपर इस तरीके से foldable grab handles, plain visor, manually adjustable day and night IRVM, driver side वाला वाइजर भी प्लेन, यानी इसके ऊपर कोई टिकट होल्डर वगैरह आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा। थोड़ा सा चेंजेस सीट में आपको जरूर है, वो चेंजेस क्या, क्वालिटी सेम है, कुशनिंग सेम है, अंडर थाई सपोर्ट वगैरह सब कुछ एक जैसा है, कुछ फर्क नहीं है। हाँ, लेकिन fronx आपको थोड़ी सी बैठने में बोल्डर यानी बड़ी फील होती है, उसकी विजिबिलिटी जो है वो थोड़ी सी आपको baleno से बेटर फील होगी अगर आप इससे कंपैरिजन करेंगे उसका baleno से। तो रेयर रो की भी बात कर लेते हैं, तो यहाँ से मैं चला पहले एक बार बाहर और एक बार मैं सीट्स जो है ना वो आपको दिखा भी देता हूँ। ये देखिए, ये जो सीट्स हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं, कोई हाइट वगैरह का एडजस्टमेंट आपको नहीं मिलेगा, बिल्कुल नॉर्मल फैब्रिक सीट्स जैसे हमने fronx में देखी थी वैसे ही है, सिर्फ कलर कॉम्बिनेशंस वगैरह जो है उसका फर्क है। हुड एक बार इसका हम यहाँ से भी खोल देते हैं क्योंकि हम इंजन की ऑप्शन जो है उसकी भी बात कर पाएंगे। और उस साइड से चलते हैं जरा, हम इस गाड़ी की सेकंड रो में इधर से आ जाते हैं, थोड़ा स्पेस का दिक्कत होगा वरना। आप देखिए यहाँ पर जो सीट्स हैं, जैसे कलर कॉम्बिनेशन को तो आप छोड़ दीजिए, कुशनिंग वगैरह सब कुछ बिल्कुल सेम टू सेम है, कोई इशू उससे है नहीं। और यहाँ पर भी आपको थ्री पॉइंटेड सीट बेल्ट जो है वो तीनों के लिए मिल जाती हैं, तीनों के लिए एडजस्टेबल हेडरेस्ट आपको मिलते हैं और सिक्सटी फोर्टी का स्प्लिट जो है वो आपको यहाँ पर भी देखने के लिए मिल जाएगा, यानी ये भी सेम टू सेम, कोई डिफरेंस नहीं। रेयर में एसी वेंट्स baleno में नहीं मिलेंगे, सिर्फ ट्वेल्व वोल्ट का पावर सॉकेट जो है वही आपको मिलेंगे और स्पेस वगैरह में भी कोई खास डिफरेंस आपको नहीं मिलने वाला। चलिए अब जरा यहाँ से पहले मैं ओपन करता हूं एक बार ये baleno का हुड। ये देखिए, ये है baleno का इंजन बे और 1.2 लीटर का फोर सिलेंडर के सीरीज मारुति का जो इंजन है वो आपको यहाँ पर मिलता है। इंजन में फॉर श्योर कोई कमी नहीं है, बहुत रिफाइन है, बहुत ही शानदार इंजन है। प्लेसमेंट्स वगैरह आप यहाँ पर इजीली देख सकते हैं। ये थोड़े-थोड़े जो मेटल के पार्ट्स आप यहाँ पर एक्सपोज देख रहे हैं, ये मारुति की गाड़ी में आपको देखने के लिए मिलते ही हैं। यहाँ पर अगर आप हुड में देखेंगे इंसुलेशन दी गई है, फायरवॉल में कवरिंग मिल जाती है और नीचे इंजन प्रोटेक्शन जो है वो भी आपके लिए मिल जाती है। अभी पावर फिगर्स की बात करते हैं क्योंकि कोई फर्क तो है नहीं, दूसरे का भी खोल ही लेते हैं। और ये है fronx का इंजन बे, यहाँ पर भी आपको वही 1.2 लीटर का फोर सिलेंडर के सीरीज मारुति का इंजन देखने के लिए मिलेगा। पोजीशनिंग वगैरह, प्लेसमेंट्स वगैरह ऑलमोस्ट सब सिमिलर आपको मिल जाती हैं। यहाँ पर भी थोड़ा बहुत मेटल आपको एक्सपोज दिखेगा। हुड में यहाँ पर भी इंसुलेशन आपको मिलती है, फायरवॉल के ऊपर कवरिंग है और अंडर बॉडी में भी पूरी आपको कवरिंग जो है वो दी गई है। अब बात आती है पावर फिगर्स की, चलिए अब उसकी भी बात कर लेते हैं, लेकिन उससे पहले एक डिफरेंस की भी बात करते हैं। डिफरेंस ये है कि अगर आप चाहते हैं कि fronx आपको एक और ज्यादा अच्छा पंची फील दे तो fronx में आपको वन लीटर का टर्बो इंजन का ऑप्शन मिलता है, जो कि पहले कभी baleno में आया था baleno आरएस के नाम से, अभी नहीं आ रहा, लेकिन पहले baleno आरएस के नाम से आया था वन लीटर का टर्बो इंजन। वो चीज आप fronx के तीन वेरिएंट में ले सकते हैं, ठीक है, लेकिन baleno में आपके पास केवल एक ही ऑप्शन है इंजन ऑप्शन का, 1.2 लीटर का नेचुरल एस्पिरेटेड, जिसकी आज हम बात कर रहे हैं। पावर फिगर्स, दोनों गाड़ियां 113 न्यूटन मीटर तक का टॉर्क और 88.50 बीएचपी तक की पावर जो है वो जनरेट करती है, यानी सेम है, लेकिन माइलेज में थोड़ा बहुत डिफरेंस है। कंपनी baleno के साथ ऑलमोस्ट 22 और fronx के साथ लगभग 21 तक का माइलेज जो है वो क्लेम करती है। लेकिन अगर आपका ड्राइविंग पैटर्न बहुत मैच्योर और एक अच्छे से आप गाड़ी को चलाने वाले में से हैं, आराम से, ज़्यादा रफ एंड टफ ये सब चीज़ें आप नहीं करते हैं, तो आप दोनों गाड़ियों से बराबर माइलेज बहुत प्यार से निकाल पाते हैं। सिर्फ फर्क किस चीज़ का है, दोनों गाड़ियों की प्रोफाइल का।
अंदर बैठकर थोड़ी सी fronx से आपको विजिबिलिटी अच्छी मिल जाती है, गाड़ी के लुक्स के आपको एक थोड़ा सा कॉम्पैक्ट एसयूवी वाला फील आ जाता है। लेकिन वहीं baleno तो प्रॉपर तरीके से एक hatchback ही है, लेकिन ग्राउंड क्लियरेंस में डिफरेंस है, यहाँ 170 और यहाँ 190। अगर आपके घर के आसपास कुछ ऐसी सड़कें, ऐसे स्पीड ब्रेकर्स हैं जहाँ गाड़ी टच होने का आपको रिस्क रहता है, तो 190 mm की ग्राउंड क्लियरेंस परफेक्ट, लेकिन 170 थोड़ा सा इशू रहेगा, गाड़ी नीचे लगने वगने का रिस्क रहता है। ज़्यादा फर्क नहीं है, 85,000 का फर्क है। लेकिन अगर हम सेंसिबली सोचें तो सिर्फ लुक की बात है यहाँ पर, बाकी परफॉर्मेंस एक जैसा है, रिस्पॉन्स एक जैसा है, पावर फिगर्स एक जैसे हैं, माइलेज एक जैसे हैं, सर्विस एक जैसी है, मेंटेनेंस एक जैसा है। आपको दोनों में से कौन सी गाड़ी अच्छी लगती है आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताना बिल्कुल मत भूलना। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपकी हेल्प जरूर करेगी, आपको अच्छी लगी होगी, और अच्छी लगी है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलना। जल्दी एक नई वीडियो में मिलूंगा आपसे, धन्यवाद।